ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आठ सितंबर गुरुवार के रासी फल के बारे में कि इह दिन मित्वन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपून जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहीगा मिथों नाशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज बॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपकी वित्य इस्थिती में काफी सुदार आ जाएगा अचानक से धन प्राप्ती के आफसर आपके जीवन में आएंगे जो आपके भविश्य में आपके लिए एक बहतर आर्थिक जीवन का मार्ग प्रस्तुत करेंगे शिक्षा के लिए बहतरी समय रहेगा और आज आप अच्छी उपलब्दियों को प्राप्त करेंगे दोस्तो आप में आज उड़जा का इस्तर सामान रहेगा दूसरों के साथ अच्छे वेवार से आप दिमाग से काम लेंगे साथ काम करने वाले लोग आपके लिए मददगार हो सकते हैं किसी योजना के बारे में आप विचार कर सकते हैं थोड़ा धेर्य से काम लेना होगा और तकराव की इस्तितियों से आज आज आप बच कर चलें आप शांत लहजे में बात करेंगे तो लोग आपकी काफी तारीफ करेंगे दोस्तो आपकी आर्थिक इस्तिती आज काफी बहतर रहने वाली है और आप समय पढ़ने पर अपने कुछ मित्रों और रिष्टेदारों की आर्थिक सायता करेंगे नोकरी पेसा वाले लोगों को अधिक लाब मिलेगा उन्हें मन चाई नोकरी प्राप्त होने से अच्छे धनलाब के सुरोत जुड़ेंगे इस समय में जो कुछ कार्य हो रहा है उसे सफल बनाने का प्रियास बहतर हो सकता है कुछ बिगडे हुए कारों में सुधार होने की संभाव ना है विपरीत परिस्तियों में कुछ धनलाब के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त हो सकते है आपके मन में जल्द से पैसा कमाने की तीरव इच्छा पैदा होगी यह अच्छा वक्त है जो आपके लिए कामियाबी और फुसहाली लाएगा अपने उद्धिस्यों की और सांती से बढ़ते रहें और सफलता आपको मिल सकती है अगर हालत का आपने धहरे से सामना करा तो आपको अच्छे पैड़नाम प्राप्त हो सकते हैं कामकाजिके नजरिये से आज का दिन वाके में आपके लिए बहुती अच्छा रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगडिव हो सकता है दोस्तो आपको अपने भाई बैनों का आज पूरा शेयुक प्राप्त होगा और समाज में भी आपका और आपके परिवार का मान सम्मान बढ़ेगा आपको परिवार की जरुतों को ध्यान में रख कर कार्य करना होगा जो कई बार आपके नियंतर से बार होगी और इसके लिए आप परिशान भी होंगे दोस्तों साथ साथ कोई खास सौधा या बड़ा फैसला लेने से बचे कोई फैसला नहीं लेने और नतीजा नहीं मिल पाने में आप परिशान हो सकते हैं दिनवर कही न कहीं से रुकावट के इस्तिती रहेगी जो समया कर किसी को भी कोई बिना मांगी सला ना दें कठिन परिश्रम से सभी कर्रे आपके पूरे होंगे लेकिन अनावशक खर्च बढ़ने से आर्थिक इस्तिती प्रतिकूल हो सकती है लेने देन में सावधानी बढ़ते हैं परिवार का माहौल अच्छा लहेगा लेकिन दोस्तों से अनबन हो सकती हैं समवेदन सील मामलों में समल कर चलने की आपको आज आवशक्ता है संसादनों पर खर्च होने से मानसिक असांती तथा तनाव पूर इस्तिती हो सकती है आत्म विश्वास के आभाव में कियेगे कारों में रुकावट तथा बादा उत्पन हो सकती है वेवसाइक द्रश्टी से समय आपके लिए सामान ने रहने बाला है कोई नेकार योजना को विस्तार देना परिसानियों का कारण हो सकता है कोई तनाव और मतबेद आपको चिड़-चिड़ा और बेचेन बना सकते हैं आप अपने परिचितों पर अपने फैसले थोपने की कोशिस करेंगे तो आप अपने हितों को ही नुकसान पहुँचाएंगे सुनी अंसुनी बातों पर आखें मूंद कर यकीन ना करें और उनकी सच्चाई को भली बाती परखें वानी पर नियंतर रखना होगा अन्यता कल है हुने की संभावना भी रहेगी साफधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तों किसी तरह की यात्रा या किसी तरह की सौपिंग इत्यादी को लेकर कहा सुनी हो सकती है ऐसे में आपको मदूर संबंद बनाए रखने का प्रियास करना आवश्क है आपके प्रियास से इस्तितिया अनुकूल हो सकती हैं आप अपने रिष्टे को नई रचनात मक्ता देंगे और उसको मजबूत बनाएंगे इस दोरान आप एक दूसरे के प्रती अत्यादिक आकर्शन भी महसूस करेंगे लेकिन ध्यान रखें मर्यादित आचनर करना ही सर्व प्रत्सा उचित होगा, साथ इसा आपको अपने प्रेतम को यह भी महसूस कराना होगा कि वास्तम में यह रिष्टा आपके लिए काफि महत्व रखता है और आपका प्रेतम ही आपके लिए सब कुछ है, दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुत यह अच् की कारेभार की अधिकता रहेगी जिसके चलते मेहनत आपको अधिक करनी पड़ी और पूरा दिन भागदोर में बीतेगा कामकाज के सिलसिले में आज आपको कोई छोटी आत्रा पर भी जाना पड़ सकता है जो आगे चलकर आपके लिए काफी लाबदायक सिद्ध होंगी साथ साथ आज आपको धन प्राप्ति के भी अनेकों अफसरों की प्राप्ति होगी जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों साथ इसाथ मेडिकल से जोड़े छात्रों के लिए दिन आज आपके लिए बहुती अच्छा रहने वाला है नौकरी करने वाले जातकों के ल लिए काफी अनुकूल रहने वाली है और इस समय कुछ अच्छा लाब आपको प्राप्त हो सकता है जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे दोस्तो बात कर लेते हैं आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने स्वास्त को लेकर बिल्कूल भी चिंतित होने की कोई आवश्यक्ता नहीं है आज आपका स्वास्त आपका भरपूर साथ देगा आज आपके स्वास्त के सितारे आपका भरपूर साथ देंगे आज आप अपने आपको उर्जावान और बिल्कुल तनावमग को महसूस करेंगे जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा साथे साथ दोस्तों अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाय क्या है दोस्तों आज आप इस नान आदिशे निरवत्र होने के बाद भगवान श्रीहरी विश्नुजी को पीले रंग का फूल अर्पित करें और साथिसाथ भगवान श्रीहरी विश्नुजी के मंत्र ओम नमो भ दोस्तो ऐसा करने से भगवान शिरहरी विश्णो जी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टो को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने चल नहीं हैं समस्त परिशाने उकांत करेंगे और आपको ऐसा करने से जल्द ही सुब फलो की प्राप्ति होंगी औ और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद